नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS में स्वागत है। अड़सठवीं Bpsc के लिए एक नया pattern लागू हो गया है अभी से। मेंस के लिए भी डिसाइड हो गया है और प्री एग्जाम के लिए भी आयोग ने डिसाइड करके बता दिया है। कुछ भी नहीं किया है इन्होंने, जो बहुत सारे राज्य अब छोड़ रहे हैं ना जिन pattern को, उस pattern को Bpsc अपना रही है। तो शुरू से अंत तक देखते हैं, बता देता हूँ। Optional सब्जेक्ट आपका हटा ही दिया गया लगभग में। एग्ज़ाम क्यों ले रही है? सौ नंबर का आपका Optional का पेपर होगा, उसमें आपको अंक भी निर्धारित होगा कि इतना अंक तो मिनिमम लाना है ही है। जैसे जनरल बच्चों को, जनरल बॉयज़ को चालीस परसेंट अंक लाना है, है ना, लेकिन इसको जोड़ा नहीं जाएगा मार्क्स आपका। पढ़ते हैं पूरा, उसके बाद से बता देता हूँ। अड़सठवीं प्रतियोगिता के परीक्षा के लिए प्रकाशित विज्ञापन कंडिका, बहुत ही खराब हिंदी लिखा है, छोड़ो। अंकित है कि प्रारंभिक परीक्षा में गलत उत्तर के लिए नकारात्मक अंकन लागू किया जाएगा। पहले ही बता दिया गया था अड़सठवीं के नोटिफिकेशन में। आपसे उन्होंने पोल लिया था, कहाँ पर, जो फॉर्म भरने के लिए आपको दिया गया था उसमें याद करो तीन ऑप्शन में से सेलेक्ट करना था। तो मैक्सिमम बच्चों ने सेलेक्ट किया है कि 150 क्वेश्चन में निगेटिव मार्किंग होना चाहिए और गलत होने पर एक बटा चार अंक काटना चाहिए। ओके, यही पर यहाँ पर लागू किया गया इसी को। 150 के 150 सवाल में क्या होंगे, निगेटिव मार्क्स होगा, ओके, और आपका एक बट्टा चार काटा जाएगा। उसमें भी क्या क्या बताया इन्होंने कि प्रत्येक प्रश्न जिसके लिए अभ्यर्थी द्वारा गलत उत्तर अंकित किया गया है, एक चौथाई अंक दंड स्वरूप काट लिया जाएगा, जीरो पॉइंट टू पाँच। ओके, यदि अभ्यर्थी द्वारा एक प्रश्न के लिए एक से अधिक उत्तर दिए जाते हैं तो उसे भी गलत मानते हुए अंक काट लिया जाएगा। अब एक ही बबल भरना है, एक में आपने दो बबल भर दिया तो ये यहाँ पर भी आपका नंबर कट जाएगा। ओके, छोड़ देते हैं अगर आप कोई उत्तर नहीं देते हैं तो उस में कोई दंड आपका नहीं लगेगा, कोई नंबर नहीं काटा जाएगा। कोई प्रश्न आपने अटेम्प्ट नहीं किया है तो अगर आप उसको छोड़ देते हैं तो आपका कोई नंबर नहीं कटेगा। इसलिए जो लोग भी प्रैक्टिस कर रहे हैं अड़सठवीं देने के लिए, उनको अभी से ही सीखना पड़ेगा कि सारे के सारे सवालों को हमें नहीं अटेम्प्ट करना है, सवालों को छोड़ना आना चाहिए आपको। वो जो पहले चलता था ना कि डेढ़ सौ को डेढ़ सौ रंग के आते थे पेपर में, वो अब छोड़ना पड़ेगा आपको। हाँ, ये है कि एक बट्टा चार अगर है ना निगेटिव मार्किंग, निगेटिव मार्किंग में भी अलग अलग होता है करने का स्ट्रेटजी। जैसे एक बट्टा तीन रहता है तो कोशिश करो कि गलत वाले को छुओ भी मत तब तक जब तक श्योर ना हो कि बहुत ज़्यादा। एक बट्टा चार में क्या होता है कि आपने मान लो चार सवाल गलत भी किए, एक सही कर लिया तो आपका चारों मैनेज हो जाता है। लेकिन इसमें एक बटा चार वाले में थोड़े से सवाल आप रिस्क लेके अटेम्प्ट कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम आपको छोड़ना पड़ता है। इसलिए निगेटिव मार्किंग का अच्छा चीज़ क्या होगा कि तुक्केबाज लोगों को थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। लेकिन कोई ऐसा भी सोचोगे कि बिल्कुल क्रांतिकारी परिवर्तन हो गया है Bpsc में, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत सारे आयोग तो इस pattern को छोड़ चुके हैं, सबने सी सेट लागू कर दिया है।
खैर चलो, नया आया है तो इसका स्वागत कीजिए, यही है। अब मुख्य परिवर्तन किया गया है आपके मेंस एग्जाम में। अभी भी कितने नंबर का एग्जाम होगा? सामान्य हिंदी सौ अंक, इसका मार्क्स नहीं जोड़ा जाएगा। ये कितने का रहेगा? ये आपका तीस परसेंट मार्क्स आपको इसमें पास करने के लिए लाया जा लाना होगा सामान्य हिंदी में। तो इसको हटा देते हैं पहले, इसका एग्जाम देना पड़ेगा आपको। G S one, G S two और निबंध, यही आपके मार्क्स डिसाइड करेंगे और इसी के आधार पर आपको पद मिलेगा। D Y S P, S D M जो भी बनेंगे, इसी का अंक जुड़ेगा आपके मार्कशीट पर। बाकी इन्होंने सबसे अच्छा चीज़ क्या किया और समझ में ना आने वाली चीज़ भी यही है, वैकल्पिक विषय सौ अंक का कर दिया है। उसमें भी क्या होगा, यहाँ पर देखो एमसीक्यू आधारित तीन घंटे का एग्जाम होगा। ओके, सौ अंक का एग्जाम होगा, तीन घंटे का होगा, वैकल्पिक विषय का होगा और एमसीक्यू आधारित होगा। आगे पढ़ते हैं, आगे अभी ट्विस्ट आना बाकी है। सामान्य हिंदी में तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, पहले भी यही था, किंतु मेधा निर्धारण में, मतलब मेरिट डिसाइड करने में प्रयोजन के लिए इसकी गणना नहीं की जाएगी, ये तो पहले भी था। इसी प्रकार वैकल्पिक विषय यानी कि Optional सब्जेक्ट में राज्य सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम प्राप्तांक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, परंतु मेरिट डिसाइड करने के प्रयोजनार्थ इसकी गणना नहीं की जाएगी। Optional की भी गणना मेरिट डिसाइड करने के लिए नहीं की जाएगी बंधुओं। यहीं पर ख़त्म हो गया। तब मुझे कोई ये बता दे, और आगे आएगा भी, वैकल्पिक विषय में इसकी गणना भी नहीं की जाएगी, एमसीक्यू आधारित है तो ले ही क्यों रहे हो एग्जाम, हटा दो। यूपीपीसीएस ने हटा दिया है Optional सब्जेक्ट, यूपीएससी भी सोच रही है कि Optional हटा देंगे। और आपको पता है 2010 से पहले यूपी के एग्ज़ाम में, यूपी के एग्ज़ाम में Optional का ऑब्जेक्टिव आधारित होता था, ऐसे ही सेम pattern. 2010 तक में जब तक सी सेट लागू नहीं हुआ था यूपीएससी में, पीटी में एक पेपर होता था Optional का यूपीएससी, यूपीएससी में। यूपीपीसीएस में मेंस में एक Optional का पेपर होता था ऑब्जेक्टिव आधारित। खैर चलो बीपीएससी अब जाके वहाँ तक पहुँची है, सब लोग हटा रहे हैं। खैर नया है तो चलो देखते हैं आगे क्या दिया है। ध्यातव्य रहे कि प्रत्येक अभ्यर्थी को वैकल्पिक विषयों की सूची में से मात्र एक वैकल्पिक विषय का चयन करना होगा। एक Optional पेपर का चयन कीजिए। Optional पेपर आपको मेंस में भरना होगा, अड़सठवीं के मेंस का जो आएगा। अब आपको ध्यान ये रखना है, Optional पर जो आप सब्जेक्ट लेते हो, जैसे कभी जीवन में एंथ्रोपोलॉजी नहीं पढ़ा लेकिन लेके बैठ गए एंथ्रोपोलॉजी, या बाकी बाकी जो बड़े बड़े सब्जेक्ट हैं उनको लेकर बैठ गए, क्यों लेना एक अलग से सब्जेक्ट, कोई लिखने के लिए थोड़ी ना आ रहा है। इसी जीएस में से एक सब्जेक्ट ले लो जो इधर भी पढ़ा है उधर भी पढ़ा है। हिस्ट्री ले लो, इसके ऑब्जेक्टिव तो इधर भी पढ़ते हो उधर भी पढ़ते हो आप, Optional का भी काम आ जाएगा हिस्ट्री डिटेल में पढ़ लो तो। पीएसआईआर ले लो, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स ले लो, ज्योग्राफी ले लो, जो सब सब्जेक्ट हम जीएस के लिए पढ़ते हैं उसी को Optional के रूप में ले लीजिए आप, है ना। इससे क्या होगा, ऑब्जेक्टिव पूछ रहा है, नंबर भी नहीं जुड़े तो क्यों मेहनत करें उसके पीछे ज़्यादा, बस इतना आना चाहिए कि बस पास कर जाएं, है ना। बहुत सारे जो Optional की कोचिंग पढ़ाते हैं उनकी कोचिंग पर खतरा मंडरा रहा है। आगे बढ़ते हैं कि संप्रति उक्त वैकल्पिक विषय में से कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग बिहार संकल्प संख्या तेईस सौ चौहत्तर दिनांक सोलह सात दो हज़ार सात एक सामान्य प्रशासन विभाग बिहार के संकल्प ज्ञापन नौ सौ बासठ दिनांक इक्कीस एक दो बाईस एक दो हज़ार इक्कीस के द्वारा सामान्य वर्ग के लिए चालीस परसेंट, पिछड़ा वर्ग के लिए छत्तीस पॉइंट पाँच परसेंट, जनरल के लिए चालीस परसेंट, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस परसेंट, अनुसूचित जाति जनजाति डैश दे के दिया हुआ है अलग से महिलाओं और दिव्यांग उम्मीदवारों के लिए बत्तीस परसेंट निर्धारित न्यूनतम अर्हतांक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। जो महिलाएं हैं, एससी है, एसटी है और दिव्यांग उम्मीदवार है, उनको बत्तीस परसेंट मार्क्स चाहिए। जनरल बॉयज़ को चालीस परसेंट मार्क्स चाहिए, ओबीसी को छत्तीस पॉइंट पाँच परसेंट मार्क्स चाहिए, ओबीसी बॉयज़ को अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस परसेंट मार्क्स चाहिए। आपको Optional में प्राप्त करना अनिवार्य होगा, किंतु मेधा निर्धारण के प्रयोजनार्थ इसकी गणना नहीं की जाएगी। माने कि Optional विषयों में देखो यहाँ पर लिखा हुआ वैकल्पिक विषयों की सूची में से एक को आपको लेना है, लेकिन उसके मार्क्स जो है उसमें आपको इतना परसेंट आपको लाना जरूरी हो। अगला है कि इस प्रकार सामान्य अध्ययन वन, सामान्य अध्ययन दो तथा निबंध में प्राप्त अंकों के आधार पर ही मुख्य परीक्षा की मेधा सूची तैयार की जाएगी। निबंध में, अब निबंध का पेपर किस हिसाब से होगा, कितने निबंध लिखने होंगे, तो देखो निबंध का पेपर यहाँ पर दिया है आपको तीन सौ नंबर का। अगर अभी निबंध की बात करें तो यूपीएससी जो निबंध का एग्जाम लेती है उसमें दो सौ पचास मार्क्स का होता है और दो निबंध लिखने होते हैं, है ना। एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस नंबर का एक ऐसे लिखना होता है। और इसमें यूपीएससी में क्या होता है, यूपीएससी में लिखा रहता है हज़ार से बारह सौ शब्द में आपको लिखना होता है एक निबंध। बहुत बड़ा होता है ये, हज़ार से बारह सौ शब्द बहुत बड़ा होता है, है ना। दस से बारह पन्नों में आपका एक निबंध कंप्लीट होता है। तो अगर इसी तरीके से देती है, डेढ़ डेढ़ सौ नंबर का दो निबंध देती है या सौ सौ नंबर के तीन निबंध देती है, तो वहाँ पर आपको शब्द सीमा लिखा हुआ दिखेगा एग्जाम पेपर में। वैसे उसको मॉडल पेपर एक जारी करना चाहिए निबंध का कि किस तरीके का निबंध है, कितने अंकों का आएगा, एक सौ पचास नंबर का या एक सौ पच्चीस नंबर का, है ना। इसके लिए वैसे बीपीएससी स्वतंत्र भी है, वो बिना मॉडल पेपर जारी किए हुए डायरेक्ट आपको एग्जाम में भी दे सकती है पेपर कि अब आप पेपर को ट्राई कीजिए। ओके, उसके अलावा इसमें एक और है कि अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा प्रतियोगिता के ऑनलाइन आवेदन भरने की पूर्व निर्धारित तिथि को निम्न प्रकार से विस्तारित किया गया है। अब विस्तारित तिथि कब तक भर सकते हैं आप?
दिसंबर तक आपको डेट दिया गया है भरने का। जो लोग सिक्सटी सेवेंथ का मेंस दे रहे हैं वो अगर निकल जाते हैं तो वो आखिरी होंगे जो लोग मेंस का पेपर लिखेंगे Bpsc में। ओके, तो यहाँ पर आप फॉर्म भी जो लोगों ने नहीं भरा है भर लीजिए। कुछ नया परिवर्तन करके आ रहा है प्री में भी मेंस में। प्री में एक चीज़ अच्छा होगा इससे, जो एसएससी, रेलवे, ग्रुप डी सब बैठ जाते थे Bpsc के एग्ज़ाम में, वो नहीं बैठेंगे यहाँ पर, क्योंकि निगेटिव मार्किंग है, तुक्का तो लगा नहीं सकते ना आप, इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा सुधार होगा। पेपर का लेवल भी थोड़ा सा अप करना चाहिए, जिससे जो सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं केवल उन्हीं को बेनिफिट मिले। तो यही बस मुझे बता देना था पूरा का पूरा एक्सप्लेन करके। ओके, तो नए ढंग से तैयारी में लग जाइए। Optional सब्जेक्ट को थोड़ा सा कम करके जीएस और निबंध लिखने की प्रैक्टिस में लग जाना। निबंध के लिखने के लिए यूपीएससी प्रीवियस ईयर का सवाल उठा के देख लेना, पर टफ लगेगा थोड़ा सा, तो यूपीपीसीएस या बाकी पेपर में जो आते हैं निबंध, वहाँ से आप ले सकते हैं। Okay, thank you so much आप सभी का।